दोस्तों को सलाम। क्राइसिस इन प्रोसेस। काल पड़ गया है, आटा नहीं है, आटा वार शुरू हो गई है। गुलामों को भी रोटी मिलती थी, लेकिन जितनी मालिक चाहता था। गुलामदारी निज़ाम में गुलाम मेहनत करते थे, उनको मारा पीटा जाता था, कैद किया जाता था, मगर गुलामों के बगैर काम भी नहीं चलता था, इसलिए गुलामों को रोटी दी जाती थी। अब पाकिस्तान में आटा नहीं है, आटा वार शुरू हो चुकी है। लोग जो गुलाम हैं पाकिस्तान में, वो आटा लेने जाते हैं और रियासत की फोर्स, डंडा बरदार पुलिस तशद्दुद करती है, डंडा मारती है, फिर भी रोटी के लिए गुलाम औरतें, बच्चे, बूढ़े, नौजवान आटे के लिए लाइनों में लगे होते हैं। रोटी हर एक की ज़रूरत है। हज़रत उमर का ज़माना था, हज़रत उमर खलीफा थे, उन्होंने कहा था, फरात किनारे अगर कुत्ता भी भूखा मर गया तो उमर उसका जवाबदेह है। मगर यहाँ तो माफिया है, माफिया का राज है, पुलिस माफिया की फोर्स है। ये अंग्रेज़ों ने बनाई थी <clears throat> गुलामों को मारपीट करने के लिए, तशद्दुद करने के लिए। और पाकिस्तान में, पंजाब में पुलिस वही कुछ कर रही है जो मालिक हुक्म देता है। गुलामों पर तशद्दुद, गुलामों की मारपीट, गुलामों का कत्ल, यही है कानून, हाकम का कानून, हाकम का हुक्म कानून होता है। पाकिस्तान पर माफिया का राज है। असेंबली, पार्लियामेंट, गुलाम पार्लियामेंट है। दो खानदानों की गुलाम है, नौकर हैं और पाकिस्तान के आवाम गुलाम हैं। साठ फ़ीसद आवाम बिलो पावर्टी लाइन है, रोटी मांगते हैं। और पैंतीस फ़ीसद गुर्बत क्लास है, वो भी रोटी मांगती है। पाकिस्तान में सियासी झगड़ा माफिया और मिडिल क्लास के दरमियान है। माफिया कब्जा कर चुकी है, माफिया हुक्मरान है। ये आइन, कानून, जमहूरियत, ये सब वगैरह वगैरह है। असल मामला हुक्मरानी है। यूरोप में इंसान आज़ाद है, जमहूरियत है, कानून है, आइन है, इसलिए यूरोप खुशहाल है और इंसान को ज़िंदा रहने का हक है, इंसान की इज़्ज़त है। पाकिस्तान गुलाम है, गुलामों को वो हकूक़ नहीं मिलते जो यूरोप में है, जो तरक्की याफ्ता मुल्कों में है। पाकिस्तान के आइन का पता ही नहीं चलता। मैंने पहले अपने किसी भी वीलॉग में कहा था कि पाकिस्तान का आइन गालिब की गज़ल का शेर है, इसकी तशरीह जैसे मर्जी कर ले, अदलिया को पता नहीं चलता कानून में क्या लिखा है, आइन में क्या लिखा है। बड़े बड़े वकला, बड़े बड़े कानून के माहरीन और बड़े बड़े जज साहबान काबिल एहतराम हमारे मालिक।
फैसले करते हैं, मगर ग़ुलामों का क्या तल्लुक है? ग़ुलाम तो सिर्फ आटा मांगता है, रोटी मांगता है। कत्ल भी करते हैं तो खामोश होता है। ये आपका कानून है, ये आपका मुल्क है, ये आपका आइन है। तो मिडिल क्लास और माफिया के दरमियान में लड़ाई है और अब हुकूमत ने वाज़े दो टोक ऐलान कर दिया है कि हम रहेंगे या तुम रहोगे। यही है बका की जंग और वाज़े हो गई है लड़ाई। मिडल क्लास रहेगी या माफिया। गुलाम तो पहले भी गुलाम हैं, फिर भी गुलाम हैं। तो अब ये सियासत नहीं है, ये तो जंग है जिसका ऐलान माफिया ने कर दिया है। पाकिस्तान के अदारे माफिया के मातहत हैं, पुलिस माफिया की है। यहाँ हम देखते हैं कि एक आदमी है, मिडिल क्लास का लीडर है, उसको कत्ल करने के लिए ऐलान किया गया है, किया जाता है। माफिया किसी कानून को नहीं मानती, किसी आइन को नहीं मानती। अदलिया, सुप्रीम अदलिया बहुत आला, उसको पता ही नहीं चलता कि आइन में लिखा क्या है। ख़जाना खाली है, ख़जाना तो खाली है मगर जायदादें कहाँ हैं ये हम गुलाम जानते हैं। इलेक्शन नहीं होंगे क्योंकि ख़जाना खाली है। आला अदलिया फैसला करती है इलेक्शन होंगे और इलेक्शन कमीशन फैसला करता है नहीं होंगे तो इलेक्शन नहीं होंगे। इलेक्शन कमीशन हुक्मरान है और पार्लियामेंट मकबूजा पार्लियामेंट है, गुलाम पार्लियामेंट है। ये नुमाइंदा नहीं है, हमारी तो नहीं है। ये किसकी नुमाइंदा है? ये अल्लाह ही जानता है, मगर गुलामों का नुमाइंदा कोई नहीं होता। अब आईएमएफ कर्जा नहीं देता, नहीं देना चाहता। आईएमएफ को मालूम है कि इस पार्लियामेंट में जो हुकूमत है उसके असासे कहाँ हैं, मगर वो साहूकार है। आईएमएफ साहूकार है। उसने एक सौ तीस अरब डॉलर कर्जा दिया है पाकिस्तान को, और पाकिस्तान की माफिया ने उससे जायदादें बनाई हैं, असासे बनाए हैं, प्लाजे बनाए हैं बैरून मुल्क। अब ये कर्जा मांगते हैं तो आईएमएफ इनकार करता है। पाकिस्तान में आटा नहीं है, आटा नहीं होगा, पेट्रोल नहीं है, बिजली नहीं है, गैस नहीं है, आटा नहीं है। साहूकार ने जो कर्जा दिया है वो वापस लेना है, और माफिया जायदादें बना चुकी है। अब वो कर्जा पाकिस्तान के अवाम ने देना है, गुलामों ने देना है। इसलिए महंगाई है, महंगाई के ज़रिए से वो पैसा इकट्ठा करना है, साहूकार को वापस करना है। लेकिन एक कहानी है अहम, तारीख में लिखी है। यूनानियों का एक देवता था प्रोमीथियस। प्रोमीथियस ने इंसान को आग जलाने का हुनर बता दिया, राज बता दिया। फिर उसको देवताओं ने पकड़ लिया और सख्त सज़ा उसके लिए तजवीज़ कर दी।
देवताओं के बादशाह ने, महात्मा ने सज़ा सुना दी, मगर आग इंसान को मिल चुकी थी। इर्तका का पहिया आगे चलता है, इसमें रिवर्स गियर नहीं है। पाकिस्तान की मिडिल क्लास ये जान चुकी, ये समझ चुकी कि गुलामदारी का निज़ाम नाफिज हुआ है, माफिया काबिज है, अदलिया और आर्मी पर कब्ज़ा बाकी है। दूसरे अदारे तो मकबूजा हैं, माफिया के मातहत हैं। मिडल क्लास आज़ादी की जदोजहद कर रही है, बका की जंग लड़ रही है। शुक्रिया।